तो दोस्तों आपने देखा होगा कि एसी सप्लाई से चलने वाले किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में एक bridge rectifier लगा होता है। दोस्तों bridge rectifier चिप के रूप में हो सकता है या डायोड के रूप में हो सकता है। तो दोस्तों आज का हमारा पूरा वीडियो इसी टॉपिक पर है, bridge rectifier के ऊपर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको bridge rectifier के जुड़े छह महत्वपूर्ण ऐसे जानकारी बताने वाले हैं जिस जानकारी को आपको जानना बेहद ज़रूरी है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक एलईडी ड्राइवर है जिसमें एक chip rectifier लगा हुआ है। आप देख पा रहे हैं यह chip rectifier है, इसका चार लेग होता है, दो एक साइड दो दूसरे साइड, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये जो chip rectifier होता है इसका काम क्या होता है। तो दोस्तों सिंपल सा जवाब है, इसका काम होता है एसी करंट को डीसी में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो दोस्तों यह एसी करंट को डीसी में बदल देता है, तो यही इसका काम होता है। अब दूसरी बातें हम जान लेते हैं दोस्तों कि rectifier को एसी में यूज किया जाता है या डीसी में यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसका भी आंसर एकदम सरल सा है दोस्तों, जाहिर सी बात है, यह एसी करंट को डीसी में कन्वर्ट करता है तो ये एसी में ही यूज होता है, डीसी में यह यूज नहीं होता, ठीक है। तो अब दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं कि rectifier को आप Multimeter से कैसे चेक कर सकते हैं कि ये ख़राब हो चुका है या नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। तो आप इसको Multimeter को बजर मोड में आपको सेट करना है और उससे पहले आपको कुछ बात जान लेना है कि rectifier का आउटपुट और इनपुट लेग कौन साइड है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान से देखने से मिलेगा, यहाँ पर प्लस और माइनस लिखा हुआ देखने को मिल जाता है या एक कट का निशान या डॉट का निशान देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं उस साइड आउटपुट है। दोस्तों ये जो प्लस माइनस लिखा हुआ है ना, यह आउटपुट साइड है। तो दोस्तों आपको Multimeter से करना क्या है, जो आउटपुट साइड का दो लेग है ना उसको आपको Multimeter से चेक करना है। आपको एक ही साइड कंटिन्यूटी मिलेगा देखने को। तो यहाँ पर हम चेक करते हैं ब्लैक प्रॉप को लेफ्ट साइड और रेड प्रॉप को राइट साइड, तो यहाँ पर कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। अब दूसरे बार, दूसरी बार हम पलट कर चेक करेंगे ना तो यहाँ पर वैल्यू देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर वैल्यू 1200 से 1300 के बीच आपको देखने को मिल जाता है, अगर सही रहता है तो ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1221 वैल्यू आ रहा है। अगर यहाँ पर शॉर्टेज बताता है या वैल्यू बहुत कम आ रहा है, 100-200 ऐसे आ रहा है, तो ये डायोड जो rectifier है ये ख़राब माना जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों चौथी बात यहाँ पर हम यह जान लेते हैं कि किसी भी rectifier को हम क्या किसी भी अन्य सर्किट में यूज कर सकते हैं। तो इसका जवाब है दोस्तों, आप बेझिझक किसी भी rectifier को दूसरे सर्किट में यूज कर सकते हैं, लेकिन, लेकिन दोस्तों आपको एक बात का ध्यान जरूर रखना है कि जो rectifier आप चेंज करने जा रहे हैं यानी कि लगाने जा रहे हैं किसी दूसरे सर्किट से, उसका साइज सेम होना चाहिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये rectifier का साइज थोड़ा छोटा बड़ा हो जाता है, तो आप सेम साइज का rectifier ही चेंज करें, ठीक है। ऐसे में आप बेझिझक चेंज कर सकते हैं, क्योंकि rectifier का काम होता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। अब दोस्तों पांचवी बात हम यह जान लेते हैं कि rectifier ख़राब होने पर हम इसको सप्लाई देने के बाद कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दोस्तों जो अपना सर्किट है उसमें आपको इनपुट सप्लाई जोड़ना होगा यहाँ पर। तो चलिए हम यहाँ पर इनपुट सप्लाई जोड़ देते हैं और उसके बाद हम इसमें सप्लाई देंगे। और सप्लाई देने के बाद आपको क्या करना है, ये जो chip rectifier है उसके आउटपुट लेग में जो दो लेग है ना, वहाँ पर आपको डीसी वोल्टेज चेक करना है। अगर यहाँ पर डीसी वोल्टेज 250 से 350 के बीच आता है तो ये rectifier सही माना जाएगा। अगर यहाँ पर वोल्टेज बहुत ज़्यादा आ रहा है या बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपका सर्किट का rectifier ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर सप्लाई आ चुका है, ठीक है, मैंने यहाँ पर सीरीज बोर्ड में लगा दिया। तो यहाँ पर वोल्टेज चेक करते हैं, डीसी रेंज थाउजेंड में सेट कर दिया हूँ Multimeter को, तो यहाँ पर 310 डीसी वोल्ट आ रहा है। इसका मतलब ये सही है, है ना, ये सही है। अगर इसमें वोल्टेज ज़्यादा आता या बहुत कम आता या नहीं आता तो ये ख़राब माना जाता, ठीक है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम छठी बात ये जानेंगे कि rectifier को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको एक सुई की आवश्यकता होगा। तो यहाँ पर हमने एक सुई लिया है और आप चाहे तो इस तरह से साड़ी पिन का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले तो यहाँ पर चेंज करने से पहले आपको तो इसको रिमूव करना पड़ता है, निकालना पड़ता है। तो यहाँ पर दो लेग एक साइड, दो लेग दूसरे साइड, है ना। तो इस किसी भी साइड से दो लेग के बीच में थोड़ा सा गैप होता है, उसी गैप में आपको सुई को टिका कर रखना है, ठीक है। पतला सा गैप होता है, उसी बीच में आपको सुई को टिका कर रखना है और हल्की सी प्रेशर बनाए रखना है। और सोल्डरिंग आयरन में थोड़ा सा पहले से रांगा लेना है और जहाँ पर आप सुई टिकाएं वहाँ का जो लेग है उसके ऊपर सोल्डरिंग रखना है, तो हीट होकर सुई आगे खिसक जाएगा। और दोनों लेगों, दोनों दोनों जो लेग है उसके बीच में सुई आगे आर पार हो जाएगा और लेग ऊपर उठ जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं एक साइड का जो दो लेग है ना, ये ऊपर उठ चुका है, यानी कि जो ट्रैक से ऊपर उठ चुका है। अब इसके बाद हम दूसरे साइड का भी इसी तरह से लेग को निकालेंगे। तो यहाँ पर हल्की सी गैप देखने को मिलता है, तो गैप के बीच इस सुई को हम टिकाएंगे और यहाँ पर पहले से रांगा लेकर यहाँ पर हिट करेंगे तो ये दो लेग ऊपर उठ जाएगा और सुई आगे खिसक जाएगा। आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह से इसका चारों लेग ऊपर उठ चुका है। दोस्तों ये rectifier थोड़ा चिपका हुआ रहता है ग्लू के साथ, तो यहाँ पर आपको हल्की सी यहाँ पर प्लायर से प्रेस करके निकाल लेना है या आप चिमटी की मदद से भी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आपको किसी दूसरे सर्किट से जो rectifier उसको आपको निकाल लेना है। ठीक है, जो सही वाला है उसको आपको इसी तरह से निकाल लेना है, सही सलामत निकल जाता है। और उसके बाद आपको लगाने से पहले डायरेक्शन देख लेना है कि किन, किस साइड आउटपुट है और किन साइड इनपुट है। तो इस तरह से आपको उंगली से पकड़ कर रखना है, पॉइंट टू पॉइंट आपको यहाँ पर सोल्डिंग कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी जो rectifier है उसको आप सर्किट में चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज के video में दी गई छह जानकारी आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरह का इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़े वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आ, हमारा वीडियो का इंतजार कीजिए आने वाले हैं।